माता लक्ष्मी की कृपा अपार धंसम पती सुब दिलाती है लिहाजा माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए और हमेशा उसे बनाए रखने के लिए जरूरी है कि कुछ गल्तियों से बचा जाए बास्तू शास्ट में ऐसी बाते बताई गई है जो मालक्षमे की किपा दिलाती है साथी ऐसी गलतियों के बारे में भी बताया गया है जिनके कारण जीवन से सुखसमृधी चली जाती है और व्यक्ति कंगाली से घिर जाता है कड़ी मैनत से पैसा कमाने के बाद भी व्यक्ति के हाद में पैसा टिकता नहीं है नोट गिंते समय ना करेगी गलतिया नोट गिंते समय की गई कुछ गलतिया मातालक्ष्मी को नरास कर सकती है ऐसा करने से जीवन से धन रैभव चला जाता है जातक धनहानी फिजूल खर्ची आय में बाधा जहिलता है नोट गिंते समय कई लोग थूख का इस्तमाल करते हैं ऐसा करने से मातालक्षमी का अपमान होता है साथी नोटों पर लगे कि टाणू से हट को बड़ा रुक्सान पहुचा सकते हैं नयजा नोट गिंते समय कभी थूख ना लगाएं वरना पूरी जिंदगी गरीब इच्छे लेंगे चिपके हुए नोटों को निकालने के लिए नोट गिंते समय कतोरी वे पानी ले ले और हाथ की उंगली से हलका सा पानी लगा कर नोट किने नोट पर कभी भी कुछ लिखे नहीं ना ही उन्हें नुक्सान पहुचा ऐसा करने से धनका अपमान होता है साथ ही ये भारत सरकार के नियमों के खिलाब भी है नोट पर कभी खाने पीने की चीज़ें ना रखे ना ही नोट सिक्को को यहां वहां पड़ा हुआ छोड़े हमेशवा पैसो को संबान के साथ रखे परस में रुप्यों के साथ पुराने बिल फालतों के कागश ना रखे ऐसा करने से आयरुकती है रात में सोते समय सरहाने परस रखकर ना सोए पैसा हमेश अलमारी तिजोरी आदी में रखे साथ ही परस में नोट तोड मरूर कर ना रखे